Hair fall एक ऐसी प्रॉब्लम है कि हर किसी को इस रास्ते से गुजरना ही पड़ता है, चाहे वो छोटे हो, बड़े हो, बुज़ुर्ग हो, किसी भी एज के हो, हेयर फॉल आम बात हो गया है आजकल। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ हेयर फॉल प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के तरीके जो बहुत ही आसान है। आप डेली करते हैं, मीन्स वीक में आप तीन बार तो ज़रूर करते हैं हेयर ऑयलिंग। लेकिन हेयर ऑयलिंग करने का सही तरीका क्या है और हेयर ऑयलिंग आपको किस तरह से करना चाहिए कि आपके हेयर फॉल ना हो। और उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि हेयर फॉल एक होता है हेयर फॉल और दूसरा होता है हेयर लॉस। अगर आपके हेयर फॉल हो रहे हैं तो ये वीडियो आप लोग के लिए है। अगर आपके हेयर लॉस हो रहे हैं तो ये वीडियो आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि हेयर लॉस एक ऐसी प्रॉब्लम है कि आपके बाल बहुत ही ज़्यादा वहाँ पर गिरते हैं। मीन्स अगर आप अपने बालों में हाथ डालते हैं तो आपके बाल जो है मुट्ठी में मुट्ठी भर कर आ जाते हैं। आप कंघी करते हैं तो फर्श पे बहुत सारे बाल बिखर जाते हैं और कहीं कहीं पे आपके स्कैल्प के स्कैल्प में पैचेस बन जाते हैं। अगर आपको हेयर लॉस हो रहा है, इस तरह का प्रॉब्लम है आपको, तो आप जाकर डॉक्टर को अपनी प्रॉब्लम बताएं। ये वीडियो देखकर आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। अगर आपको हेयर फॉल हो रहा है तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि हेयर फॉल किन किन चीज़ों से होता है ये मैं आपको बता सकती हूँ, लेकिन हेयर लॉस ऐसी प्रॉब्लम है कि कहीं ना कहीं आपकी बॉडी में कुछ तो गलत हो रहा होगा जो आपको डॉक्टर ही बता सकता है। डॉक्टर आपका चेकअप करेगा तभी जाकर आपको इसका सोल्यूशन मिलेगा। हेयर फॉल के लिए मैं आपको इतना ज़रूर कंफर्म कर सकती हूँ कि अगर आप ये वीडियो देखते हैं और इसे यूज़ करते हैं तो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट इसका रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। आती हूँ मैं इस चैनल पे skin care, hair care, makeup से रिलेटेड और ब्यूटी टिप्स से रिलेटेड वीडियो लेकर आती रहती हूँ। अगर आप ऐसी वीडियो में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। सो अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, देखते हैं तरफ और जानते हैं कि ऑयल आपको किस तरह से लगाना चाहिए। सो लेट्स मूव ऑन. सबसे पहले मैं अपने बालों को कोम कर लूँगी। कोम मैं नीचे से स्टार्ट करूँगी। नीचे से स्टार्ट करने से आपके बाल जो है बहुत ही कम टूटते हैं और आपके बाल ज़्यादा नहीं गिरते हैं। और इस ये मैं अप्लाई कर रही हूँ टोनर। इसे मैंने सूखा आंवला और मेथी से बनाया है। ओवरनाइट रख दिया था पानी में डालकर और मॉर्निंग में इसे छन्नी से छान लिया है और इसी को स्प्रे बोतल में डालकर इसे स्प्रे कर लूँगी पूरे बालों के अंदर अच्छे से स्कैल्प में। और फिर उसके बाद मैं करने वाली हूँ मसाज। मसाज करने से ब्लड सर्कुलेट होता है, जिसकी वजह से आपके बाल टूटना कम हो जाते हैं। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ कोकोनट ऑयल। आप चाहें जो भी आपके पास ऑयल है वो ले सकते हैं। और नेक्स्ट मैं ले रही हूँ ये ओलिविया ऑयल। दोनों ही आप हेयर के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। नेक्स्ट मैं इसके अंदर ऐड करूँगी टू विटामिन ई की कैप्सूल।
अब मैं इस ऑयल को हल्का गुनगुना कर लूँगी डबल बॉइलिंग के हेल्प से। आपको ज़्यादा गर्म नहीं करना है, इसको हल्का गुनगुना करना है जैसे मैं कर रही हूँ। इसमें मैंने गर्म पानी लिया है, उसके अंदर ऑयल डाल दिया है। यह हल्का गुनगुना हो गया था और ठंडे होने के बाद इसे मैं स्कैल्प पे अप्लाई कर रही हूँ। और जो मैंने इसके अंदर ऐड किया था ओलिविया ऑयल, ओलिविया ऑयल में होते हैं एंटीऑक्सीडेंट जो आपके बालों को ग्रोथ में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। आपके बाल जल्दी ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाते हैं और इसके अंदर फैटी एसिड भी हैं। और कोकोनट ऑयल आपके बालों, टूटे हुए बालों को मॉइस्चराइज़ करता है, साथ ही साथ आपके डैमेज हेयर को रिपेयर करता है। आपको पूरे बाल में अच्छे से हेयर ऑयलिंग कर लेना है, नीचे भी नहीं छोड़ना है जैसे मैं अप्लाई कर रही हूँ। और इस मेथड को आप वीक में दो बार ट्राई ज़रूर कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं आपके ज़्यादा हेयर फॉल ना हो तो। और एक घंटे के बाद मैं इसे वॉश कर लूँगी। अच्छा, क्या मैं ये समझ सकती हूँ कि ये वीडियो बनाना मेरा टाइम वेस्ट नहीं था, आप लोगों के लिए हेल्प था। और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है तो सो प्लीज़ लाइक बटन को हिट ज़रूर कर दें। तो मैंने हेयर ऑयलिंग का तरीका बताया है, उसे ट्राई करें और इसका रिजल्ट मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए अपने लाइफ में। सो बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़।